ढेर सारी सब्जियाँ होंगी जिसे खाकर आपको मज़ा आ जाएगा। आज हम बनाएंगे इसे बिल्कुल नए तरीके से। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। इस मज़ेदार हेल्दी सी रेसिपी को बनाने के लिए हम ले लेते हैं प्रेशर कुकर और इसमें डाल देते हैं lauki. एक cup जितनी ये lauki है। lauki को मैंने थोड़े छोटे पीसेस में काटा है। इसी तरह से मैंने gaajar लिया है जिसे पतला काटा है। और साथ ही में डाल देते हैं kaddu. एक cup यहाँ पे kaddu लिया है, इसे भी मैंने छोटे पीसेस में कट किया है। साथ ही में डाल देते हैं बीन्स। आधा cup मैंने यहाँ पे ये French beans ली हैं, इन्हें भी डाल देते हैं। जो सब्ज़ी अगर आपके पास नहीं अवेलेबल है तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ पे drum stick डाल देते हैं। Drum stick डालते ही आप समझ गए होंगे कि आज हम sambhar बना रहे हैं। तो अब यहाँ पे आप प्याज भी डाल दें। एक छोटे साइज़ की प्याज को बस बीच में से काटें और टमाटर भी ऐसे ही डालेंगे हम। दो छोटे साइज़ के टमाटर हैं। साथ ही में अदरक डाल देते हैं। एक inch ये अदरक है और लहसुन डाल देते हैं। चार से पाँच ही लहसुन की कलियां डाल देंगे। कुछ भी आपको ज़्यादा चॉप नहीं करना है। बस यहाँ पे मैंने हरी मिर्ची को काट के लिया है। दो हरी मिर्ची है, मतलब ये लाल हो चुकी हैं, ये लाल या हरी मिर्ची ले लें। और साथ ही में डाल देते हैं दाल। आधा cup ये तुअर की दाल है। दाल डालने के बाद आपको पानी डालना है। दाल हमें ज़्यादा नहीं लेनी है, दाल हमें कम ही इस्तेमाल करनी है। सब्जियां ज़्यादा होंगी पर दाल का जो प्रोपोर्शन है वो कम रहेगा, नहीं तो दाल का बहुत ज़्यादा टेस्ट आता है अगर आप ज़्यादा डालेंगे तो। तो चार cup हमने पानी डाल दिया, पानी यहाँ पे ज़्यादा ही लगेगा। फिर आपको करी पत्ता डाल देना है। दो से तीन करी पत्ता हम डाल देंगे इसी टाइम पे, और लाल मिर्ची डाल देते हैं और हल्दी पाउडर डाल देते हैं। थोड़ा सा आपको जीरा पाउडर और यहाँ पे धनिया पाउडर डाल देना है, ज़्यादा मसाले आपको नहीं डालने। फिर आपको नमक डाल देना है। तो स्वाद के हिसाब से नमक डालें और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद ढक्कन को हम बंद करेंगे और इसमें सीटियाँ लगाएंगे। गैस को ऑन कर दें और फिर हम मीडियम कर देते हैं। मीडियम फ्लेम पे इसमें कम से कम आपको छः से सात सीटियाँ लगा लेनी है। सीटियाँ थोड़ी ज़्यादा ही लगती हैं क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं, सब्जियों को सॉफ्ट होने में भी टाइम लग जाता है। आप देखिए जब मैंने इसे खोला तो आपको दिखाई दे रहा होगा ये काफ़ी खड़ी खड़ी सी दिख रही हैं सब्जियाँ, लेकिन मैंने इसे इस चम्मच से क्या किया है, थोड़ा मैश कर लिया है ताकि इसका जो टेक्सचर है बिल्कुल sambhar की तरह हो जाए। और थोड़ा सा इसे हम खुला पका लेंगे। हल्का हल्का मैं मैश भी कर रही हूँ और थोड़ी देर के लिए खुला पका लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। अगर आपको लगे आपका sambhar ज़्यादा थिक हो गया है तो आप पानी डाल सकते हैं गर्म करके। फिर आपको यहाँ पे तड़का लगाना है। तड़के के लिए तेल गरम करेंगे, इसमें सरसों के दाने डाल देते हैं, साथ ही में एक करी पत्ता डाल देते हैं। तड़के में भी डालें करी पत्ता को, बिना करी पत्ता के sambhar का कोई टेस्ट ही नहीं है। फिर आपको हींग डाल देनी है थोड़ी सी, और साथ ही में कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं ताकि जो कलर है ना वो अच्छा है sambhar का। तो तड़का हमारा तैयार हो चुका है और इसे ज़्यादा जलाएंगे नहीं, उससे पहले ही हम इसमें डाल देते हैं sambhar में। अच्छे से तड़का को मिक्स कर देते हैं।
तड़का लगाने के बाद आपको इसमें इमली डाल देनी है। तो हल्की खटास तो हमें चाहिए ही होती है, जो इमली से आती है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इमली से। तो आपको इमली डाल देनी है। ये इमली की चटनी थी जो खट्टी मीठी सी होती है। यहाँ पे शुगर डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इमली ने ही अपना काम कर दिया है ठीक से। तो अच्छे से हम इसे चलाएंगे और ये देखिए सांभर आपका बिल्कुल तैयार हो चुका है। आपने देखा इसे बनाना कितना आसान था। सारी चीज़ों को हमने बॉईल किया और तड़का लगाया है ना, एकदम कमाल की और हेल्दी रेसिपी। ज़रूर ट्राई करें, आपको ये सांभर बहुत पसंद आएगा।